कि भगवान, कृष्ण, साक्षात, अर्जुन को उपदेश दे रहे थे भगवत गीता में और रणक शेत्र में वो आकर के केवल इतनी बात समझाना चाते थे अर्जुन उठा उठा, गानी उठा, धनुश उठा और जो प्रतिद्वन्दी है उसको मार दे अर्जुन को ये बात समझ नहीं आ रही, साक्षात भगवान थे लेकिन उन्होंने धमकी नहीं दी, यदि वो धमकी देते और एक बात कहते कि चल अर्जुन, उठ खड़ाओ, मैं कह रहा हूँ और तुझे इनको मारना है, तेरे सबांदूं को मारना है तो अर्जुन की क्या हिमत थी, अर्जुन का क्या सास था कि वो युद्ध से भगवान कृष्ण को मना कर देते लेकिन भगवान कृष्ण ने क्या किया, धैरी अपनाया और धैरी अपनाते वे, सबसे पहले उन्होंने जो है तीन तरे के मारग अपनाए भक्ती से समझाया कर्म से समझाया और जान से समझाया और तीन योग का समुझे बन गई भक्ती योग कर्म योग जान योग कि भक्ती से समझ ले भक्ती से समझने आए तो कर्म से समझ ले कर्म से समझनी आये तो जान से समझ ले और अठारा ध्याई बन गए और साथियों यदि पहले ही वाक्य में कह देते भगवान कृष्ण की उठ तुझे युद्ध करना है ये भगवत गीता जैसी अधोत और अनिर्वचनिये आकल पनिये सोगात इस स्रस्टी को कभी नहीं मिल पाथ ये पूरी की पूरी स्रस्टी जो है वो लड़ने की और धैरिये वाले लोगों की है वो धैरिये ऐसा अदम में साहस है उसमें ऐसी सक्ती होनी चाहिए ऐसी प्रसंद आवेग होना चाहिए कि जीवन में आपको कोई हरा नहीं सके बस एक ही चीज मेरे मस्तिक्स में चलनी चाहिए चरई वेती चरई वेती चरई वेती बक्ती से समझाया कर्म से समझाया जान से समझाया जब अर्जुन माना ही नहीं भगवान स्री कसिन ने जब बक्ती कर्म जान तीनु तरे का रास्ता अपना लिया तब भी अर्जुन के बाद खोपड़ी में नहीं आई तब वो क्या कहते हैं कि अर्जुन अब सोड़ तुझे भक्ति समझनी आई, कर्म समझनी आया जान समझनी आया, कोई नहीं तु सभी धर्मों को छोड़ दे और मेरी एक मातर शर्ण में आ जाया मैं तुझे सभी प्रकार के पापूं से, किलमशूं से, अपरादूं से मुक्त करूँगा, तब अर्जुन ने हत्यार उठाया, और युद्ध के अंदर वो प्रविष्ठ हुए, और तब हमारा इतियास, आज हमारे सम्मुक ये बना